हेलो फ्रेंड्स इस वीडियो के अंदर हम फाइल के अंदर यह जो option होती है reward की इस option को कैसे use करते हैं अभी यह option आप देख सकते हो highlighted नहीं है इसको highlight कैसे किया जाता है कैसे यह highlight होती है वो अभी आपको पता चल जाएगा तो ध्यान दे student सबसे पहले आपने कोई भी जो आपने existing file coral के अंदर बनाई हो वो open कर लेनी है जैसे मैंने यह जो एक existing file बना रखी है जो अभी आप screen के उपर देख रहे हो यह मैंने open कर ली है कोई भी existing file जो आप बना चुके हो जो आपने save कर रखी है लेकिन पहले बनाई थी अभी recently अगर आप उसके अंदर कोई भी changes करती हो जैसे यह देखे यह मैंने file अपनी open कर ली है और उसके बाद मैं इसके अंदर कुछ changes करता हूँ जैसे मैं इसके अंदर यह एक ellipse यहाँ पे यह ellipse draw कर देता हूँ इसके अंदर यहाँ पे हम color भर देते हैं यहाँ से color भर दिया ऐसे ही यहाँ पे हम एक दो shape और बना लेते हैं जैसे यह polygon shape ड्रॉ कर लेते हैं यहाँ पे एक polygon shape ड्रॉ कर लिए यानि कहने का मतलब यह है friends कि जो file हमने existing open की थी अभी जो file open की थी उसके अंदर हम ये कुछ changes कर रहे हैं और ये यहाँ से कुछ थोड़ा सा text भी add कर देते हैं यहाँ पे लिख देते हैं थोड़ा सा text लिखने के लिए जगा है SS ठीक है तो यहाँ पे text लिखा इसका size बड़ा कर देते हैं तो ऐसे आप लोगों ने माल लिजिए कुछ changes की हैं अपनी existing file के अंदर अगर आप चाहते हो ये जो आपने changes की हैं ये remove हो जाए जो existing file open करने के बाद आपने जितनी भी changes की हैं अगर आप उनको remove करना चाहते हैं तब हम इस option फाइल के अंदर ये option होती है reward की इसके उपर आपने click करना है नाम से ही पता चल रहा है reward तो ये option भी ये देखिए activate हो गई है जैसे ही आप कोई existing file open करोगे और उसके अंदर कोई भी changes करोगे मैंने क्या कहा friends कि जब भी आप कोई existing file open करोगे और उसके अंदर अगर आप कोई changes करोगे और changes करने के बाद अगर आपका बाद में mood बदल जाता है आपका मन करता है कि हमने ये changes नहीं करनी थी तो आप इस reward option के द्वारा उन changes को जो आपने existing file के अंदर की है उसको खोलने के बाद जो changes की है उनको आप अगर remove करना चाहते हैं तो ये देखे ये आप से कहेगा कि अगर वो changes जो आपने की है उसको remove करना है आप ok कर दीजिए तो जैसे ही आप ok करोगे ये देखिए जो भी आपने changes की थी वो remove हो जाएंगी आपकी इस file में से तो इस तरीके से हम इस reward option को ये जो आप देख रहे हो reward option को use करते है है झाल झाल झाल